तो दोस्तों आज का इस video बड़ा ही कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज इस video में हम लोग सीखेंगे कुछ इस तरह का सेंटेंसेस। गाइस हम लोग अक्सर अपनी डेली रूटीन में ऐसे सेंटेंसेस कभी ना कभी बोला करते हैं, जैसे कि एक ना एक दिन तो सबको मरना ही है, एक ना एक दिन तो सबको मरना है। तो गाइस ऐसे हम लोग अक्सर बोला करते हैं। तो इस तरह का सेंटेंस बोलने के लिए कुछ स्ट्रक्चर का यूज़ किया गया है, तो वो स्ट्रक्चर मैं बताऊंगा। पहले सेंटेंसेस देख लेते हैं, या फिर हम लोग ऐसे भी बोला करते हैं, एक ना एक दिन तो तुम्हें आना ही है, एक ना एक दिन तो तुम्हें आना ही है। या फिर हम लोग इस तरह से भी बोलते हैं, एक ना एक दिन तो तुम्हें आईफोन खरीदना ही है, एक ना एक दिन तो तुम्हें आईफोन खरीदना ही है। तो ऐसे सेंटेंसेस गाइज हम लोग अक्सर बोला करते हैं। तो ऐसे सेंटेंस को English में कैसे बोलेंगे, तो वही इस video में आज सीखने वाले हैं। तो उसके लिए एक advanced structure use करना पड़ेगा, और वो एडवांस स्ट्रक्चर है one or the other day, one or the other day, जिसका हिंदी मीनिंग है एक ना एक दिन तो, एक ना एक दिन तो। तो ऐसे एक स्ट्रक्चर को इस video में यूज़ करने वाले हैं। जब भी आप अपनी किसी सेंटेंस में इस तरह से बोलना हो एक ना एक दिन तो, तो वहाँ पे आपको यूज़ करना है one or the other day. तो चलिए कुछ एग्जाम्पल देखकर अच्छे से सीख लेते हैं। एक ना एक दिन तो सबको मरना है, ऐसे गाइस हम लोग कभी ना कभी बोला करते हैं, एक ना एक दिन तो सबको मरना है। कोई कह रहा है जैसे कि भाई मैं तो अभी जीऊँगा कभी नहीं मरूंगा, तो मैं उसे रिप्लाई कर रहा हूँ अरे एक ना एक दिन तो सबको मरना है। तो ऐसे सेंटेंसेस हम लोग अक्सर बोला करते हैं। तो इस तरह का सेंटेंस को English में कैसे बोलेंगे आपको मैं दिखाता हूँ। One or the other day everyone has to die, one or the other day everyone has to die. तो ऐसे English में बनेगा। तो यहाँ पे देखिए one or the other day use किया है पहले, उसके बाद everyone has to die use किया गया है। तो जब भी आप स्ट्रक्चर बनाओ तो ऐसे ही आपको सेंटेंस बनाना है। और चलिए और एग्जाम्पल से और अच्छे से समझ लेते हैं। एक ना एक दिन तो तुम्हें आना ही है, तो इसे English में कैसे बनाएंगे? इसे English में बनाने के लिए आपको फिर वही यूज़ करना है स्ट्रक्चर, one or the other day. तो कैसे बनेगा? One or the other day you have to come, one or the other day you have to come. तो देखिए गाइस यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है, जो ये स्ट्रक्चर जो मैंने इस video में बताया है वो स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पे पहले यूज़ किया है, one or the other day, जो ग्रीन कलर पे दिख रहा है। उसके बाद ब्लैक पे जो है वो आपका यहाँ पे तुम, तुम्हें आना ही होगा, you have to come, तो ऐसे बनेगा। तो चलिए और एग्जाम्पल देख लेते हैं। एक ना एक दिन तो तुम्हें आईफोन खरीदना ही है, एक ना एक दिन तो तुम्हें आईफोन खरीदना ही है। इसका English कैसे बनेगा? One or the other day you have to buy an iPhone, one or the other day you have to buy an iPhone. iPhone के आगे ए के जगह एन क्यों बैठा है गाइस? क्योंकि यहाँ पे आईफोन की पहली जो लेटर है वो वॉवेल्स है, इसलिए यहाँ पे ए के बदले यहाँ पे एन बैठा है। तो आपको ये पहले से पता ही है, इसलिए मैं इस पे ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा। तो आपको बस यही समझना है कि जब भी आपके सेंटेंस में आप ऐसे बोलना चाहो एक ना एक दिन तो, तब वहाँ पे आपको English में बोलना है one or the other day. उसके बाद जो आप बोलना चाहते हो उसे यहाँ पे आपको ऐड कर देना है। तो I think आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो गाइस मिलते हैं किसी और नए से स्ट्रक्चर के साथ, तब तक के लिए अलविदा।